नमस्कार, Ashoks kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कई सारे व्यूवर्स ने पूछा है कि भंडारे वाली सब्ज़ी बनाते हैं मगर वो भंडारे वाला स्वाद नहीं आ पाता है। तो आज के इस वीडियो में हम वो सारी चीज़ें बताएंगे जिससे कि आपके BhandareWaleAloo ki sabji में बिल्कुल वही स्वाद आएगा। और इसे बनाने के बाद उम्मीद है आप वीडियो पर दोबारा आएंगे और कमेंट करके बताएंगे कि आपकी सब्ज़ी वाकई बहुत अच्छी बनी थी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने लिया है एक किलो आलू और तकरीबन 700 ग्राम है टमाटर। आलू को हमने मीडियम साइज़ में काट लिया है, इसे अच्छे से धुलकर अलग रख लेंगे। देखिए ये है खड़े मसाले। इन मसालों का रोल इस भंडारे वाले आलू में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो इन मसालों को स्किप बिल्कुल ना करें, इसे ज़रूर लें। देखिए हमने यहाँ पर लिए हैं चार से पाँच लाल मिर्चें हैं, दो छोटी चम्मच जीरा है, दो इंच दालचीनी का टुकड़ा है, तीन बड़ी इलायची है और दो छोटी इलायची जिसे हमने तोड़ दिया है, यानी क्रैक कर दिया है। यहाँ लगभग बीस लौंग है, पाँच छः तेज़ पत्ते हैं, लगभग पंद्रह बीस काले मिर्च के दाने हैं। तो ये हमने खड़े मसाले ले लिए हैं। ये रेसिपी लगभग आठ लोगों के लिए पर्याप्त होगी। तो चलिए यहाँ पे पाउडर मसाले देख लेते हैं। यहाँ पे हमने लिए हैं दो टेबल स्पून धनिया पाउडर और अब इसमें डालेंगे हम हल्दी पाउडर आधी छोटी चम्मच, और लेते हैं एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और लेंगे एक टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसमें तीन से चार चम्मच पानी डालकर इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। इससे मसाले जलेंगे नहीं और एक बढ़िया सा फ्लेवर आएगा। तो अब बारी है आलू को फ्राई करने की। यहाँ पे तेल अच्छा गर्म हो गया है, हम आलू डाल देंगे और आलूओं को हम मध्यम आंच पर फ्राई कर लेंगे। आप डायरेक्ट आलू भी डाल के पका सकते हैं, मगर फ्राई किए हुए आलूओं से टेस्ट बढ़ जाएगा, प्लस जो मसालों की जो कोटिंग होगी आलूओं पर वो भी थोड़ी सी बढ़िया तरीके से हो जाएगी। तो जब तक आलू फ्राई हो रहे हैं हम कुछ और चीज़ें लेते हैं इसमें। ये है आमचूर पाउडर एक टेबल स्पून। जी हाँ, ये भी एक इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट है, इसे भी मिस ना करें। और ये लेते हैं एक चौथाई छोटी चम्मच हींग और अब लेंगे एक टेबल स्पून सौंठ का पाउडर।
और लेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा बारीक कटा हुआ। तो यहाँ पर आलू जो है फ्राई हो चुके हैं, इसे देख लेते हैं और फिर निकाल लेते हैं। जी हाँ, बिल्कुल आलू फ्राई हो चुके हैं। काफ़ी गर्म है, ऐसा आपका एक्सपीरियंस ना हो तो ना करें। चाकू वगैरह से चेक कर लें। इसको निकाल लेंगे। इस तरीके से हम आलू फ्राई कर लेंगे सारे। तो अब हम यहाँ पर लेंगे सरसों का तेल। जी हाँ, इससे बहुत बढ़िया स्वाद आएगा इस सब्ज़ी में। तो दो टेबल स्पून लेंगे सरसों का तेल और इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे जब तक कि इसमें धुआँ नहीं निकलने लगता। और धुआँ निकलने के बाद फिर हम गैस को बंद कर देंगे। देखिए धुआँ निकलने लगा है, गैस को बंद कर देते हैं। और जब टेम्परेचर डाउन हो जाएगा फिर से इसमें हम खड़े मसाले डालेंगे। ये देखिए ये खड़े मसाले हैं, अब इसको हम इसमें डाल देते हैं और फिर से गैस को हम मध्यम आंच पे चालू कर लेंगे। खड़े मसाले फूटते हैं तो थोड़ा सावधानी ज़रूर रखें। मसालों से अच्छा फ्लेवर निकालने के लिए मसालों को धीमी मध्यम आंच पर ही भूनें। तो इसमें अब हम डालेंगे हाफ टेबल स्पून कसूरी मेथी। ये देखिए आप ऊपर से भी डाल सकते हैं, बट उसके लिए आपको फिर इसे भूनना पड़ेगा और पाउडर बनाना पड़ेगा। अभी डालेंगे तो डायरेक्ट तेल में डाल सकते हैं। यहाँ पर हमने हींग डाल दिया है और अब इसे भी थोड़ी देर के लिए भून लेते हैं।
तो अब इसमें डाल देते हैं बारीक कटा हुआ अदरक और इसे हल्का सा सुनहरा होने तक भून लेते हैं। तो अदरक होने के बाद इसमें डाल देंगे ये मसालों का घोल और मसालों को पकाएंगे जब तक कि ये पक नहीं जाते हैं। तो यहाँ पर मसालों ने ऑयल छोड़ दिया है, यानी ये पक चुके हैं। अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर। और टमाटर डालते ही थोड़ा सा डालेंगे नमक, जिससे टमाटर जल्दी से और आसानी से गल जाए। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे मध्यम लो आंच पर ढक के पकाएंगे, बीच-बीच में चलाते रहेंगे। तब तक पकाएंगे जब तक टमाटर अच्छे से गल नहीं जाते हैं। तो इसे अब हम चेक कर लेते हैं। टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, गल गए हैं। तो अब इसमें हम कुछ और चीज़ें ऐड करेंगे। ये है सौंठ का पाउडर, ड्राई जिंजर पाउडर, और इसमें डाल देंगे अब आमचूर पाउडर, ड्राई मैंगो पाउडर। अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसे तकरीबन दो मिनट और पकाने के बाद इसमें हम डालेंगे हाफ कप पानी। यहाँ पे हम थोड़ी सी ड्राई सब्जी रखना चाह रहे हैं, पानी का इस्तेमाल कम कर रहे हैं। आपको अगर पतली सब्जी चाहिए तो आप थोड़ा पानी और बढ़ा सकते हैं। तो एक दो मिनट और पकाने के बाद इसमें अब हम नमक को एडजस्ट करेंगे, बराबर कर देंगे। तो आलू भर का नमक भी इसी समय ग्रेवी में ही डाल देंगे। नमक को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अब बारी है इसमें आलू डालने की। आलूओं को ग्रेवी में मिक्स करेंगे और इसे फिर हम अगले चार पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पर पकाएंगे ढक्कन लगाकर।
इसे बीच में दो बार चलाया हुआ है। अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी हरी धनिया। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो ये भंडारे वाला स्वाद ज़रूर मिलेगा। देखिए बहुत ही बढ़िया सब्जी बनी है और बीच-बीच में खुशबू तो इतनी आ रही थी कि बता नहीं सकते। वीडियो को Like ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को यानी bell icon ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी वीडियोस की जानकारी आपको मिल जाए और हमसे आप जुड़े रहें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।